नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है चिराग और आप देख रहे हैं dj guru Chirag YouTube channel. तो दोस्तों आज की वीडियो के अंदर फुल कंपैरिजन होने वाला है सील्ड बॉक्स और पोर्टेड बॉक्स के बीच में, यानी कि आपको क्या-क्या क्वालिटीज़ सील्ड बॉक्स के अंदर देखने को मिलती है, क्या-क्या का मतलब सब चीज़ें, यानी कि आप एक भी ऐसी चीज़ नहीं होगी जो मैं आज छोड़ूंगा। हर चीज़ को मैं आपको डिटेल से एक्सप्लेन करने वाला हूँ। वीडियो थोड़ा सा बड़ा होगा लेकिन इस वीडियो से इतना इन्फॉर्मेटिव वीडियो आपको नहीं मिलेगा, ये आप ज़रूर से देख लीजिएगा। तो दोस्तों ये वीडियो में आपको मैं ये समझाने वाला हूँ कि सील्ड बॉक्स में आपको क्या-क्या क्वालिटीज़ मिलेगी, साथ ही में पोर्टेड में क्या-क्या क्वालिटीज़ मिलेगी, और आपको जो लेना है सील्ड लेना है या पोर्टेड लेना है उसका जो दिमाग में कन्फ्यूज़न है वो क्लियर हो जाएगा वीडियो देखने के बाद कि आपको पोर्टेड का ज़रूरत है या फिर सील्ड बॉक्स का ज़रूरत है। और दोस्तों इसका नेक्स्ट पार्ट भी आने वाला है जिसके अंदर मैं पोर्टेड वर्सेस बैंड पास बताऊँगा, और उसका नेक्स्ट पार्ट आएगा जिसके अंदर मैं बैंड पास के सारे ऑर्डर्स बताऊँगा, जैसे कि फोर्थ ऑर्डर हो गया, सिक्स्थ ऑर्डर हो गया, एट ऑर्डर हो गया। तो फाइनली आज की वीडियो का बात करते हैं। तो दोस्तों दोनों के बारे में मैं फुल डिटेल बताऊंगा, यानी कि फ्रीक्वेंसी रेंज, इफिशियंसी और उसकी जो पावर होती है वो सारा कुछ मैं आज इस वीडियो के अंदर एक्सप्लेन करने वाला हूँ कि आपको कौन सा इंक्लोजर ट्यून करवाना चाहिए, कौन सा इंक्लोजर के अंदर आपको क्या चीज़ अच्छा मिलेगा, क्या चीज़ कम मिलेगा, सारा आज इस वीडियो के अंदर एक्सप्लेन होने वाला है। तो वीडियो को एक लाइक जरूर से कर देना, चैनल पर नए जरूर सब्सक्राइब कर लेना क्योंकि सब्सक्राइब करना बिल्कुल फ्री है। और लाइक का तो मैंने बोल ही दिया, कमेंट करना है तो करो मत करो मर्जी आपकी। लेकिन एक चीज़ और बता देता हूँ, अगर वीडियो डिसलाइक करते हो तो कमेंट में ज़रूर से बताना रीज़न की क्यों डिसलाइक किया, ताकि मैं उस वीडियो में अगला वीडियो जो लेके आऊँ उसमें इस चीज़ का ध्यान रख सकूँ कि इस चीज़ की कमी मैं पूरी कर सकूँ। इसलिए कमेंट में रीज़न ज़रूर से बताना अगर डिसलाइक करो, और बाकी कमेंट करते हो तो आपकी इच्छा है। तो दोस्तों वीडियो को अपन शुरू करते हैं। वीडियो थोड़ा सा बड़ा होगा लेकिन मैं कह रहा हूँ इतना इन्फॉर्मेटिव वीडियो नहीं होगा, इसको मैंने तीन घंटा बैठ के मेहनत से बनाया है। तो दोस्तों एक एक करके दोनों का बात करेंगे, सील्ड बॉक्स का भी बात करेंगे, इनक्लोजर में फिर पोर्टेड का भी बात कर रहे हैं। तो दोस्तों पहले चलते हैं अपन सील्ड बॉक्स पे, उसकी सारी क्वालिटीज़ मैं आपको बताता हूँ। तो दोस्तों ये आ गया अपना सील्ड इनक्लोजर। पहले अपन ओवरऑल डिज़ाइन की बात करते हैं। तो इसका स्पीकर के लिए केवल जो कोन का साइड होता है उसके लिए जगह छूटा हुआ होता है, बाकी मैग्नेट वाला साइड स्पीकर speakerbox के अंदर की तरफ होता है और पूरा बॉक्स ऊपर से लेके नीचे तक चारों तरफ से पैक होता है, यानी कि केवल वायर जो जहाँ से निकलता है वहाँ हल्का सा जगह होता है, उसके अलावा कहीं भी एयर के आने जाने के लिए कोई जगह इसमें नहीं होता है। तो दोस्तों इससे फ़ायदा क्या होता है और नुकसान क्या होता है वो भी मैं आपको समझाता हूँ। तो पहला बात तो ये है कि ये जो सील्ड इनक्लोजर होता है ये इंस्टेंट बास के लिए बना होता है, यानी कि जो आप लाइव सॉन्ग वगैरह प्ले करते हैं उनके अंदर आपको इंस्टेंट किक चाहिए, जैसे कि ढोलक होती है, अब ढोलक को जैसे ही बजाया उस साइड से ही उसका आवाज़ भी आना चाहिए, और अगर ये चीज़ आप पोर्टेड में करते हो तो यार ढोलक को बजाए तो वो उसका लो बेस निकालेगा, तो वो चीज़ नहीं चलता, इसलिए आपको यहाँ पे सील्ड इनक्लोजर का ज़रूरत होता है इंस्टेंट बेस के लिए। पहला चीज़ तो आप ये समझ लीजिए। दूसरा चीज़ ये आपको पता है कि speakerbox के अंदर दो फ्रिक्वेंसीज होती है, यानी कि एक होती है फ्रंट वाली, एक होती है बैक वाली, यानी कि जो स्पीकर प्ले करता है जो उसके स्पीकर के जो कोन की तरफ से आती है वो फ्रिक्वेंसी होती है, और दूसरी फ्रिक्वेंसी वो होती है जो मैग्नेट के पीछे की तरफ से आती है और वो बॉक्स के अंदर टकराती है। तो दोस्तों सील्ड इनक्लोजर में एक काम होता है कि जो फ्रंट वाली इनक्लोजर की जो फ्रिक्वेंसीज होती है केवल वो ही बाहर आती है और जो अंदर वाली होती है वो बॉक्स के अंदर टकरा के ही ख़त्म हो जाती है। तो दोस्तों सील्ड इंक्लोजर क्या काम करता है, ये काम करता है कि बैक साइड की जो मतलब फ्रिक्वेंसीज होती है उनको बिल्कुल ख़त्म कर देता है और फ्रंट साइड की होती है उनको ही आगे आने देता है। तो दोस्तों एक ये चीज़ होती है और एक सील बॉक्स का ये क्वालिटी होता है। और मैं आपको डिटेल्स बताता हूँ कि क्या क्या डिटेल्स सील के अंदर मिलती है।
और एक डिटेल होती है सील्ड के अंदर की, जैसे कि बैक की फ्रिक्वेंसी सारी कट जाती है, मतलब कि बॉक्स का पैक होने की वजह से सारा बैक का फ्रिक्वेंसी उसके अंदर से कट जाता है। तो दोस्तों ये स्पीकर सराउंडिंग बहुत कम बनाता है। अगर ऐसे आप चार स्पीकर चार कोनों में रखोगे तो, तो सराउंड बनेगा ही, लेकिन ये अकेला स्पीकर सराउंड नहीं बनाता है, बहुत कम बनाता है। क्योंकि रीज़न वही है कि बैक का फ्रीक्वेंसी सारा स्पीकर के अंदर ही डिस्ट्रॉय हो जा रहा है और केवल फ्रंट का जो कोन का फ्रीक्वेंसी है वो ही बाहर आ रहा है इन्वायरमेंट में। तो दोस्तों वो जो है फुल आउटपुट आपको देगा, यानी कि इंस्टेंट पंच के साथ, और काफ़ी पंची इसका साउंड आपको सुनने को मिलेगा। यानी कि जो क्वालिटी होती है जैसे कि लो बेस वगैरह होते हैं वो तो आपको इसके अंदर नहीं देखने को मिलेंगे बिल्कुल, लेकिन जो इंस्टेंट बेस होता है जैसे कि जो किक होता है यानी कि जो पंच का साउंड होता है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छा आपको सील बॉक्स के अंदर देखने को मिलेगा। तो दोस्तों ये सारी डिटेल्स होती है सील बॉक्स की, और इसके अलावा इसके अंदर क्या-क्या आपको फ़ायदे मिलते हैं, क्या-क्या नुकसान मिलते हैं वो भी मैं आपको बताता हूँ। तो अगर अपन फ़ायदों की बात करते हैं तो फ़ायदे अभी आपके स्क्रीन पर आ चुके हैं। एक एक का मैं नाम पढ़ के आपको एक एक को एक्सप्लेन भी करता हूँ कि क्या-क्या फ़ायदे आपको सील बॉक्स के अंदर देखने को मिलते हैं। फिर चलेंगे पोर्टेड की भी बात अपन करेंगे, लेकिन उससे पहले अपन इनके नुकसान की बात भी करेंगे। तो दोस्तों अब मैं आपको बताता हूँ कि क्या-क्या फ़ायदे आपको सील बॉक्स के अंदर देखने को मिल जाते हैं। तो मेरे भाई लोग अगर आप सोच रहे हैं सील बॉक्स बनवाने की, तो दोस्तों उसमें आपको ये फ़ायदे चार जो है मेनली देखने को मिलेंगे। इसके अलावा भी काफ़ी ज़्यादा होते हैं जिनको मैं ऐसे बारीकी से एक एक को एक्सप्लेन तो नहीं कर सकता हूँ, लेकिन ये मेन चार है जिनके बारे में मैं आपको थोड़ा सा एक्सप्लेन कर देता हूँ। पहला आता है अपना ईजी टू डिज़ाइन, यानी कि आपको डिज़ाइन करने में कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। अगर आप इसको बनाते टाइम थोड़ी बहुत गलतियां भी करते हैं तो वो गलतियां भी इसके अंदर माफ़ हो जाएगी, यानी कि आपको इतना जो है क्वालिटी में डिस्टॉर्शन देखने को नहीं मिलेगा। लेकिन ये चीज़ पोर्टेड में नहीं चलने वाली, जिसके बारे में आगे एक्सप्लेन करूँगा। अगर आपको जगह का प्रॉब्लम है, यानी कि आपके पास कम स्टोरेज है, यानी आप चाहते हैं कि यार मैं छोटी जगह में अच्छा क्वालिटी ले सकूं, तो या तो आप बैंड पास को प्रेफर करिए या फिर आप सील बनवाना मतलब कि ध्यान रखिएगा, क्योंकि अगर सील बनवाओगे तो उसके अंदर आपको लो स्टोरेज के अंदर यानी कि कम जगह के अंदर काफ़ी ज़्यादा अच्छा क्वालिटी मिल जाएगा। अगला अपन बात करते हैं तीसरे नंबर का, तो तीसरे नंबर पर आपको देखने को मिलता है इंस्टेंट आउटपुट। तो ये क्या होता है ये भी मैं आपको समझाता हूँ। तो भाई लोग इंस्टेंट आउटपुट ये होता है कि जैसे ही आपने कोई फ्रीक्वेंसी प्ले किया और उसी टाइम पे वो फ्रीक्वेंसी को ये स्पीकर भी परफॉर्म कर देगा, इसको बोलते हैं इंस्टेंट आउटपुट। और ये सबसे ज़्यादा अच्छा आपको सील में ही देखने को मिलेगा। उसके बाद अगर पोर्टेड बैंड पास और इनकी अगर बात करते हैं तो उनमें आपको थोड़ा सा डिले यहाँ पे देखने को मिलेगा। अगर बात करें चौथे नंबर की, तो चौथे नंबर पे आता है बेस्ट फॉर पंची बास, यानी कि ये जो स्पीकर है वो बहुत ज़्यादा पंची बेस आपको निकाल के देता है। तो अगर आप पंची बेस को पसंद करते हैं तो आप सील बनवाना प्रेफर करेगा। दोस्तों ये चार क्वालिटीज़ मेन थी इसके अंदर, और ये था ओवरऑल सील का क्वालिटी। अगर आपको कैसा लगा सील मुझे बताना कमेंट के अंदर। दोनों बेस मैं आपको बता दूंगा, यानी कि दोनों जो बॉक्सेज है वो मैं आपको बता दूंगा। आपका फिर मतलब कि मन है आप जो बनवाना चाहे बनवा सकते हैं, और कौन सा आपको पसंद आता है वो भी मुझे कमेंट के अंदर बताइएगा। अब चलते हैं पोर्टेड इंक्लोजर पे। पोर्टेड की डिज़ाइन में आपको ऐसे ही बारीकी से सारा समझाता हूँ। और मेरे भाई लोग, अगर अपन बात करते हैं नुकसान की, तो सील्ड के अंदर आपको सबसे पहला मेन नुकसान ये देखने को मिलता है, अगर आप लो बेस को पसंद करते हैं, यानी कि जो लो सराउंड होती है उनको पसंद करते हैं, तो भाई ये नहीं मिलने वाला है आपको इसके अंदर। बाकी बहुत सारे हैं लेकिन ये मेन है। तो अब चलते हैं सील्ड के थोड़े से बड़े भाई की तरफ, जो कि उम्र में बड़ा है लेकिन क्वालिटी में भी छोटा है। अब देख सकते हैं वो आपकी ज़रूरत के हिसाब से क्वालिटी है कि आपको उम्र में बड़ा लगता है या छोटा लगता है। अब चलते हैं पोर्टेड की तरफ और देखते हैं पोर्टेड की क्या क्या डिटेल्स आपको देखने को मिल जाती है।
तो ये है पोर्टेड इंक्लोजर। डिज़ाइन से ही पता चल रहा है कि स्पीकर और स्पीकर के नीचे एक पोर्ट दे रखा है, इसलिए इसको पोर्टेड इंक्लोजर बोलते हैं। यानी कि जिस इंक्लोजर के अंदर आपको एक पोर्ट दिया जाए या फिर एक से ज़्यादा हो तो कोई बात नहीं, लेकिन एक तो होना ही चाहिए कम से कम, तो उस इंक्लोजर को आप पोर्टेड बोल सकते हो। दोस्तों इस इंक्लोजर का फ़ायदा क्या होता है और क्या नुकसान है वो भी मैं आपको समझाता हूँ। पहले थोड़ी इसकी डिटेल्स की बात करते हैं कि ये बनता कैसे है, क्या क्या इसके अंदर आपको क्वालिटी देखने को मिलती है। तो पहली बात तो ये होती है कि पोर्टेड का फ़ायदा आपको ये देखने को मिलता है कि जो ऊपर स्पीकर होता है वहाँ से तो आपको अच्छे वोकल्स मिल जाते हैं, यानी कि जो मेन वॉइस होती है, मिड होती है, वो अच्छे वोकल्स आपको ऊपर वाले स्पीकर के कौन से मिल जाते हैं। और जो स्पीकर का बॉक्स अंदर से पैक होता पिछले सील्ड के अंदर, जिसके अंदर बैक मतलब पीछे की जो वॉइस थी वो फ्रिक्वेंसी कट रही थी और बिल्कुल नहीं आ रही थी, लेकिन इस पोर्टेड को इस टाइप से ट्यून किया जाता है कि पीछे की भी कुछ फ्रीक्वेंसी अच्छे तरीके से ट्यून होके और जो पोर्ट को साइज़ से मतलब अपने को सेट कर रखा है उसी टाइप से कुछ ऐसी फ्रीक्वेंसी ही अपने पास आए जिनकी अपने को ज़रूरत है। तो दोस्तों ये सारी चीज़ें पोर्ट के साइज़ पर डिपेंड होती है कि आपको कौन सी फ्रीक्वेंसी पोर्ट के अंदर से लेनी है। तो दोस्तों ये पोर्टेड का मेन काम ये होता है कि ऊपर से वोकल मिल जाए और नीचे वाले पोर्ट से आपको यहाँ पे बेस मिल जाए, यानी कि थोड़ा लो फ्रीक्वेंसी मिल जाए। और दोस्तों इन दोनों का कॉम्बिनेशन इतना अच्छा बनता है जो कि पोर्टेड के अंदर ही बन पाता है। तो ये तो थी मेन डिटेल्स कि आपको क्या मतलब फ़ायदा देखने को मिलता है पोर्टेड के अंदर, और पोर्टेड थोड़ा साइज़ में बड़ा बनता है सील्ड के मुकाबले। अब अपन थोड़ा डिटेल्स की बात करते हैं कि आपको क्या क्या इनके अंदर मेन फ़ायदे देखने को मिलते हैं और क्या क्या मेन नुकसान देखने को मिलते हैं। तो ये आ गए फ़ायदे आपकी स्क्रीन के ऊपर। पोर्टेड बॉक्स की क्वालिटी में आपको ये फ़ायदे देखने को मिलते हैं, जो कि नीचे वाला पोर्ट होता है उसकी वजह से आपको स्पीकर की लाउडनेस काफ़ी अच्छी मिलती है, यानी कि जो वोकल्स होते हैं वो काफ़ी ज़्यादा दूर तक जाते हैं मतलब सील्ड के मुकाबले, यानी कि सील्ड में काफ़ी कम मतलब दूर तक जाते थे वोकल्स, क्योंकि वो पीछे की फ्रीक्वेंसी तो सारे डिस्ट्रॉय हो जा रही थी, तो आगे का केवल वो फ्रंट का जो मतलब फ्रीक्वेंसी था वो कितना ही दूर जाता। इसलिए अगर आपको यहाँ पे लाउडनेस भी मिलेगी, साथ में लो बेस भी मिलेगा और साथ में शॉर्ट बेस भी मिलेगा। वो कैसे मिलेगा समझाऊंगा, लेकिन पहले समझ लीजिए कि आपको अच्छा लाउड फ्रीक्वेंसी इसके अंदर मिलेगा, क्योंकि एक तो आपको फ्रंट का फ्रीक्वेंसी मिल रहा है, ठीक है, और दूसरा फ्रीक्वेंसी जो ट्यून किया गया है, यानी कि जो पोर्टेड का फ्रीक्वेंसी, यानी जो कुछ फ्रीक्वेंसी पोर्ट से भी बाहर आ रहा है, यानी कि जो लो फ्रीक्वेंसी है वो पोर्ट से बाहर आ रहा है, और जो फ्रंट फ्रीक्वेंसी यानी कि अच्छा वोकल्स है वो यहाँ पे आपको कौन से मिल रहा है। तो दो फ्रीक्वेंसी आपको अच्छे से मिल रही है, इसलिए इसका जो वोकल है वो काफ़ी दूर तक जाता है। और इसका फ्रीक्वेंसी रिस्पॉन्स यहाँ पे तीन डीबी तक होता है, यानी कि सील्ड के मुकाबले दुगना होता है। अब अपन बात करते हैं लो बेस की, तो लो बेस आपको किस टाइप से मिलता है। अगर आपने अच्छा ड्राइवर लगा रखा है तो आपको इससे लो बेस मिलेगा, क्योंकि अगर ड्राइवर का कोन अच्छा है तो वो कोन ज़्यादा सफल करेगा और ज़्यादा सफल करने की वजह से वो कोन का जो एयर मतलब फ्लो है वो भी काफ़ी ज़्यादा हो जाएगा। अब अगर पोर्ट नहीं है स्पीकर में तो उस एयर फ्लो का कोई काम ही नहीं है, लेकिन अगर आपने पोर्ट लगा रखा है तो वो काफ़ी ज़्यादा एयर को बाहर अंदर बाहर अंदर करेगा और उसकी वजह से वो काफ़ी ज़्यादा अच्छा लो बेस निकालेगा। और दोस्तों ये एयर फ्लो होने की वजह से इनक्लोजर पोर्टेड में है तो दोस्तों ये बहुत ज़्यादा सॉफ्ट बेस निकालेगा, क्योंकि यहाँ पर हवा तो रुक ही नहीं रही है, हवा आ रही है और जा रही है। अगर हवा रुकती है तो वो थोड़ा हार्ड बेस निकालती है, लेकिन हवा नहीं रुक रही इसका मतलब वो बहुत ज़्यादा सॉफ्ट बेस निकालेगी। तो तीनों पॉइंट मैंने आपको यहाँ पे क्लियर कर दिया कि क्या क्या क्वालिटी आपको पोर्टेड के अंदर मिलेगी। मैंने सील का सारा समझा दिया कि क्या क्या आपको उसके अंदर क्वालिटी मिलेगी। अब मैं इसके नुकसान भी बता देता हूँ कि आपको इसका क्या क्या नुकसान देखने को मिल सकता है। अगर आप चाहते हैं कि आप पोर्टेड को खुले में यूज़ करें, यानी कि आप चाहते हैं कि छत पर बजाएँ तो, तो ठीक है, लेकिन आप चाहते हैं कि आप थोड़ा मतलब बाहर की तरफ मैं इसका परफॉर्मेंस दिखाऊँ तो आप भले कितना ही आवाज़ को फुल कर लो, आपको कोई क्वालिटी देखने को नहीं मिलेगी। यहाँ पे सील अच्छा परफॉर्म करेगा। तो दोस्तों ये घर के लिए है, पोर्टेड इंक्लोजर लेना आपके ऊपर है, लेना है या नहीं लेना है। और इसका मेनली नुकसान कुछ ये है कि आपको इसके अंदर लो अच्छा देखने को मिलेगा, लेकिन अगर आप उसकी आवाज़ को फुल कर देते हैं तो वो जो कौन होगा वो काफ़ी ज़्यादा बाहर अंदर होगा, बाहर अंदर होगा तो हवा को ज़्यादा फ्लो करेगा और हवा को ज़्यादा फ्लो करने की वजह से पोर्ट में कोई डिस्टॉर्शन आएगा, यानी कि जो हवा होगी वो ज़्यादा अंदर बाहर होगी तो वो पोर्ट की पोर्ट के ऊपर रगड़ खाएगी और वो रगड़ की वजह से आपको डिस्टॉर्शन देखने को मिलेगा, यानी कि हल्की सी आवाज़ में आपको थोड़ा सा बेकार मतलब की क्वालिटी देखने को मिलेगा। तो दोस्तों ये सारा डिटेल्स होता है मतलब उसका पोर्टेड का और सील का मैंने आपको समझा ही दिया था। अब ये दोस्तों वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर से बताना। अगर आप यहाँ तक वीडियो देखते हुए आए तो मुझे हंड्रेड परसेंट विश्वास है कि आपको दोनों का मामला समझ में आ गया होगा कि आपके लिए कौन सा अच्छा है कौन सा नहीं है। तो दोस्तों यही था वीडियो। वीडियो अगर पसंद आए तो लाइक करना, चैनल में जो सब्सक्राइब कर लेना। मिलता हूँ ऐसी किसी दूसरी वीडियो के अंदर, तब तक के लिए देखते रहिए dj guru Chirag YouTube channel. और मेरा नाम है चिराग और मिलता हूँ मैं आपको किसी ऐसी ही दूसरी वीडियो के अंदर। तो फाइनली मैं आपसे विदा लेता हूँ।